गुड मॉर्निंग स्टूडेंट आज के इस वीडियो लेक्चर में हम न्यूक्लियस के बारे में बात करेंगे, केंद्र के बारे में बात करेंगे कि केंद्र की संरचना कैसी होती है, उसके कार्य क्या क्या है। न्यूक्लियस के बारे में हम जानते हैं कि न्यूक्लियस जो है किसी भी सेल का सबसे इम्पोर्टेंट ऑर्गन है और एक तरह से हम यूँ कहें कि ये कोशिका का एक, किसी भी सेल का एक हार्ट होता है, कोशिका का हृदय कहा जाता है इसे। और इसका कारण ये है कि किसी भी सेल में जितना भी जेनेटिक मटेरियल होता है उसको ये न्यूक्लियस बाउंड किए होता है और इस जेनेटिक मटेरियल के द्वारा न्यूक्लियस जो है रेप्लिकेशन और ट्रांसक्रिप्शन करता है, पुनरावृत्ति और अनुलेखन करता है। और इस प्रक्रिया के द्वारा यह किसी भी सेल की, किसी भी कोशिका के समस्त मेटाबॉलिक और जेनेटिक एक्टिविटी को कंट्रोल करता है या रेगुलेट करता है। तो इस तरह से न्यूक्लियस जो है ये किसी भी सेल का एक हार्ट माना जाता है, हृदय माना जाता है। और न्यूक्लियस के अलग अलग एस्पेक्ट्स की स्टडी करना, उसकी मॉर्फोलॉजी, उसकी स्ट्रक्चर, उसके फंक्शंस, वो सब जो है कैरियोलॉजी कहलाती है, केंद्रक विज्ञान कहलाता है। अब इसकी हिस्ट्री की बात करते हैं, न्यूक्लियस के इतिहास के बारे में बात करते हैं। सबसे पहले जो है इसकी खोज का श्रेय जो जाता है रॉबर्ट ब्राउन को जाता है। इन्होंने, रॉबर्ट ब्राउन ने जो है ट्रेडेंस्केशिया सेल जो है उसमें न्यूक्लियस को सबसे पहले एक रेगुलर ऑर्गन्स के रूप में, ऑर्गेनाइज के रूप में जो है प्रस्तुत किया और इसी कारण जो है इसको केंद्र के खोजकर्ता के रूप में जाना जाता है। हालांकि इससे पहले ल्यूवेनहॉक ने जो है फिश की जो आरबीसी में न्यूक्लियस को देखा था और फोंटाना ने जो है ईल की जो है स्किन सेल की में जो है न्यूक्लियस का वर्णन किया था। उसके बाद हम देखते हैं हाफ मिस्टर। हाफ मिस्टर जो है ट्रेडेंस्की सेल में जो है न्यूक्लियर डिवीज़न का अवलोकन किया कि सेल डिवीज़न के साथ जो न्यूक्लियर डिवीज़न होता है उस न्यूक्लियर डिवीज़न का सबसे पहले अवलोकन हाफ मिस्टर ने किया। उसके बाद हम बात करते हैं माइस्टर की। माइस्टर ने जो है न्यूक्लियस के अंदर जो न्यूक्लियर मटेरियल पाया जाता है उस न्यूक्लियर मटेरियल को मटेरियल को जो है न्यूक्लिन नाम दिया। तो न्यूक्लिन क्या है? न्यूक्लियर मटेरियल है। उसके बाद वाल्डेर वॉल्डेयर ने जो है किसी भी विभाजनशील केंद्रक में जो है एक थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर देखी और उस थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर को जो है उन्होंने क्रोमोसोम नाम दिया। Chromosome, thread like structure in nucleus is known as chromosome. उसके बाद क्रोमोसोम को स्टेनिंग, क्रोमोसोम जो है एक स्टेनिंग प्रोसेस, डीएनए को अभिरंजित करने की तकनीक, वो जो है फ्यूलजन, उसने जो है इस तकनीक का उल्लेख किया। उसके बाद हम बात करते हैं हेमरलिंग। हेमरलिंग जो है, हेमरलिंग ने जो है सबसे पहले ये बताया कि न्यूक्लियस जो है वो जो है किसी भी सेल का एक कंट्रोलिंग सेंटर है, नियंत्रक केंद्र है। और यह इस, इस जो है प्रूव करने के लिए उन्होंने एक एल्गी जो है एसिटेबुलेरिया, उस एसिटेबुलेरिया पर एक्सपेरिमेंट किए और इसको प्रूव किया कि यह एक किसी भी सेल का एक कंट्रोलिंग सेंटर के रूप में माना जाता है। तो इस तरह से ये उसका इतिहास। उसके बाद बात करते हैं हम मॉर्फोलॉजी के बारे में, इसके अंदर अलग अलग एस्पेक्ट्स क्या है मॉर्फोलॉजी के बारे में। सबसे पहले अकरेंस की बात करते हैं, किस किस सेल में ये, किस में ये जो है पाया जाता है, किस में ये एब्सेंट रहता है। तो अपन जानते हैं कि न्यूक्लियस जो है समस्त यूकैरियोटिक सेल्स में, यूकैरियोटिक सेल्स में पाया जाता है और यूकैरियोटिक सेल्स में जो है अपवाद के तौर पर जो है आरबीसी के अंदर एब्सेंट होता है। प्लांट सेल्स में जो फ्लोएम होता है उसकी सीव सेल्स में एब्सेंट होता है, इसमें जो है ये एब्सेंट होता है। बाकी समस्त यूकैरियोटिक सेल्स में इसमें न्यूक्लियस पाया जाता है। प्रोकैरियोटिक सेल्स की बात करें हम तो उसमें जो है एक वेल ऑर्गेनाइज्ड न्यूक्लियस, जिसे कहते हैं सुविकसित सुव्यवस्थित केंद्रक जो है अनुपस्थित होता है और उसकी जगह जो है एक न्यूक्लियोइड स्ट्रक्चर पाई जाती है, केंद्रक आप जिसे कहते हैं हिंदी न्यूक्लियोइड। अब हम बात करते हैं नंबर्स की, संख्या की बात करें कि किसी सेल में केंद्रक कितनी संख्या पाए जाते हैं।
सामान्यतः एक कोशिका में एक केंद्रक पाया जाता है, लेकिन कई कोशिका ऐसी होती है जिसमें एक से अधिक केंद्र पाए जाते हैं और उस नंबर के बेसिस पर सेल को हम अलग अलग प्रकार से जो है डिवाइड करते हैं। नंबर के बेसिस पर हम जो है सेल को तीन भागों में बांटते हैं, uninucleate, binucleate and multinucleate. Uninucleate सामान्यतः इस तरह का जो है स्थिति पाई जाती है कि किसी सेल में जो है एक ही केंद्र पाया जाता है और वो स्थिति यूनिन्यूक्लिएट। इसके अलावा बाईन्यूक्लिएट कंडीशन जिसके अंदर एक कोशिका के अंदर दो केंद्र पाए जाते हैं और बाईन्यूक्लिएट कंडीशन अपन जानते हैं कि पैरामीशियम सेल्स में पाई जाती है। और इसके अलावा जो अगर फंजाई की बात करें तो उसमें जो है बेसिडियोमाइसिटीज क्लास, उसमें जो है बाईन्यूक्लिएट कंडीशन पाई जाती है। इसके अलावा मल्टी न्यूक्लिएट कंडीशन कि जिन सेल्स में जो है दो से अधिक केंद्रक पाए जाते हैं वो मल्टी न्यूक्लिएट कंडीशन कहलाती है, मल्टी न्यूक्लिएट सेल कहलाती है। और ऐसी सेल जो है जिसमें दो से अधिक केंद्रक होते हैं उसको कहते हैं सीनोसिटिक कंडीशन। सीनोसाइटिक कंडीशन, दो से अधिक इसके अंदर न्यूक्लियस होते हैं। एग्जाम्पल अगर हम देखें तो वाउचेरिया एल्गी है, इसके अलावा ड्यूटेरोमाइसिटीज क्लास की जो फंगस है इसके अलावा एंजियोस्पर्म्स में देखें हम तो टेपिटम सेल्स जो है उसके अंदर जो है मल्टी न्यूक्लिएट कंडीशन पाई जाती है। इसके बाद मॉर्फोलॉजिकल एस्पेक्ट्स हम शेप और साइज़ देखते हैं। शेप एंड साइज़, अब हम देखते हैं कि इसकी जो है आकृति और आकार, ये जो है अलग-अलग कोशिकाओं में अलग-अलग तरह के जो है शेप और साइज़ न्यूक्लियस की पाई जाती है। और ये सेल्स में जो है डिस्कॉइड हो सकती है। शेप की देखें तो इसकी shape discoid, cylindrical, horseshoe shaped कुछ एल्गी में होता है। इसके अलावा स्पाइरल भी हो सकती है, कप शेप्ड, कप शेप्ड जैसे क्लेमाइडोमोनास वगैरह है। कप शेप्ड स्ट्रक्चर में कई तरह से जो है न्यूक्लियस की शेप जो है पाई जाती है। और साइज़ की हम बात करें इसकी तो साइज़ जो है किसी भी सेल के अंदर न्यूक्लियस की साइज़ दो बातों पर निर्भर करती है, सेल की एक्टिविटी पर मुख्यतः, इसके अलावा सेल के क्रोमोसोम नंबर पर और साइटोप्लाज्म के अमाउंट पर डिपेंड करता है। अब सेल के क्रोमोसोम पर किस तरह से ये डिपेंड करता है तो उसके लिए एक टर्म्स आता है न्यूक्लियोप्लाज्मिक इंडेक्स। न्यूक्लियोप्लाज्मिक इंडेक्स ये क्या होता है? दो साइंटिस्ट थे, बोवेरी एंड हार्टविग। हार्टविग दोनों ने क्या क्या कहा? बोवेरी के अकॉर्डिंग कि न्यूक्लियस का जो साइज होता है वो किस पर डिपेंड करता है? क्रोमोसोम के नंबर पर डिपेंड करता है। अर्थात न्यूक्लियस के अंदर क्रोमोसोम या क्रोमेटिन की कितनी जो है मात्रा है, वो कितना डेंस है, उसकी डेंसिटी कितनी है, उस पर डिपेंड करता है। अगर डेंसिटी ज़्यादा है तो न्यूक्लियस बड़ा होगा, अगर डेंसिटी कम है तो न्यूक्लियस साइज़ में छोटा होगा। जैसे कि एक ट्रिप्लॉइड सेल्स है, टेट्राप्लॉइड सेल्स है, उसमें जो है क्रोमोसोम अमाउंट ज़्यादा होता है और उस सेल्स में पाए जाने वाला न्यूक्लियस जो है डिप्लॉइड या हैप्लॉइड सेल्स वाले न्यूक्लियस से जो है काफ़ी बड़े होते हैं। तो इस तरह से जो है केंद्र का आकार जो है कोशिका की क्रियात्मक अवस्था या फंक्शनल एक्टिविटी के अकॉर्डिंग छोटा या बड़ा होता है। तो ये तो हार्ट बोवेरिन का था कि जो है न्यूक्लियस साइज जो है डिपेंड किस पर करती है, क्रोमेटिन कंटेंट पर। न्यूक्लियस साइज जो है वो क्रोमेटिन कंटेंट पर डिपेंड करेगी। क्रोमेटिन कंटेंट ज़्यादा होगा तो न्यूक्लियस साइज में बड़ा होगा, अगर वो कंटेंट छोटा है या कम मात्रा में है तो साइज छोटी होगी। अब हम हार्टविग की बात करते हैं, उन्होंने क्या कहा था। हार्टविग के अकॉर्डिंग किसी भी केंद्र का आकार, न्यूक्लियस का आकार जो है साइटोप्लाज्म के अमाउंट के जो है इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है कि जितना साइटोप्लाज्म अगर ज़्यादा होगा तो न्यूक्लियस की साइज छोटी होगी और न्यूक्लियस अगर साइटोप्लाज्म कम होगा तो न्यूक्लियस बड़ा होगा। <clears throat> तो इस तरह से जो है साइटोप्लाज्म की जितना अमाउंट होता है उसके इन्वर्सली प्रोपोर्शनल जो है उसकी साइज होती है। और इसके बीच में एक रिलेशनल कोइलिंग, जो रिलेशनल जो है एक संबंध पाया जाता है, सह संबंध पाया जाता है, कोरिलेशन पाया जाता है और उस कोरिलेशन को हम एक फॉर्मूले के रूप में एक्सप्रेस करते हैं इस तरह से। Nucleoplasmic index volume of nucleus upon volume of cytoplasm minus volume of nucleus. NP means nucleoplasmic index, VN volume of nucleus, VC जो है वॉल्यूम ऑफ साइटोप्लाज्म। अब क्या होता है कि जब किसी भी सेल के साइटोप्लाज्म के अमाउंट में, उसके वॉल्यूम में वृद्धि होती है, वॉल्यूम इंक्रीज होता है, ये वॉल्यूम अगर इंक्रीज होगा तो न्यूक्लियोप्लाज्मिक इंडेक्स डिस्टर्ब हो जाएगा।
उसका कारण ये है कि जो न्यूक्लियोप्लाज्मिक इंडेक्स का जो वैल्यू होती है हर सेल के लिए फिक्स होती है, और अगर इसकी वैल्यू में थोड़ा सा परिवर्तन हो जाए तो वो सेल जो है डिवीज़न की ओर बढ़ती है, विभाजन हेतु प्रेरित होती है, और ऐसी स्थिति में जो है कोशिका विभाजित होती है और वापस जो है उसके साथ साथ न्यूक्लियर डिवाइड होता है, न्यूक्लियस डिवाइड होता है और वापस सेल बैलेंस में आ जाती है। तो इस फॉर्मूले के द्वारा ये कह सकते हैं कि अगर किसी भी सेल का साइटोप्लाज्म अमाउंट बढ़ेगा तो वो सेल जो है डिवीज़न को विभाजन की ओर प्रेरित होगी और उसके बाद में वो उसके साथ साथ न्यूक्लियस का डिवीज़न भी होगा और वापस न्यूक्लियस की साइज जो है कम हो जाएगी। तो साइटोप्लाज्म वॉल्यूम बढ़ती, न्यूक्लियस की वॉल्यूम कम होने लगता है। तो इस तरह से इस फॉर्मूले के द्वारा जो है उसके बीच में साइटोप्लाज्म के वॉल्यूम और न्यूक्लियस के वॉल्यूम में एक संबंध बताया गया। तो इस तरह से जो है ये न्यूक्लियोप्लाज्मिक इंडेक्स। उसके बाद हम एक जनरल केमिकल कंपोजिशन की बात करें न्यूक्लियस के अंदर कि किस तरह का होता है। केमिकल कंपोजिशन अपन जानते हैं कि जो है मैक्सिमम पार्ट जो है न्यूक्लियस का वो न्यूक्लियर प्रोटीन होता है। Up to seventy percent, up to seventy percent. तो सेवेंटी परसेंट अमाउंट तक तो इसके अंदर प्रोटीन पाया जाता है, न्यूक्लियर प्रोटीन। इसके अलावा न्यूक्लियस के अंदर फॉस्फोलिपिड पाया जाता है जो कि थ्री टू फाइव परसेंट तक होता है। सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ वो है डीएनए जो कि न्यूक्लियस में पाया जाता है और वो टेन परसेंट तक इसके अंदर पाया जाता है टोटल केमिकल कंपोजिशन के। आरएनए पाया जाता है इसके अंदर और two to three percent RNA होता है इसके अंदर। इसके अलावा न्यूक्लियस के अंदर मिनरल्स भी जो है पाए जाते हैं। तो ये इसका जो है केमिकल कंपोजिशन हुआ। तो इस वीडियो लेक्चर हमने जो है एक जनरल इंट्रोडक्शन, उसकी हिस्ट्री, शेप साइज और न्यूक्लियोप्लाज्मिक इंडेक्स और केमिकल कंपोजिशन की बात की। नेक्स्ट वीडियो लेक्चर हम जो है इसकी अल्ट्रा स्ट्रक्चर के बारे में बात करेंगे। Thank you.